Assalamu alaikum class. We have started our chapter number 4 of mathematics. Today we have our lecture number 5. So first of all we have zero index. Zero index मतलब पावर जब किसी नंबर की ज़ीरो हो तो तब हम क्या करते हैं, ठीक है। कोई भी नंबर है जब उसकी पावर जो है ज़ीरो होगी तो वो वन के इक्वल आ जाता है, ठीक है। ये एक अंडरस्टूड सी बात है, ये आपने याद रखना है, ठीक है। कोई भी नंबर है, कोई भी नंबर है, कितना बड़ा नंबर है, उसकी पावर अगर ज़ीरो आ रही है तो वो क्या हो जाएगा, वन के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। इससे रिलेटेड हमारी Practice Note 6 है, जिसका फर्स्ट वाला क्वेश्चन है जिसमें हमें 2015 और इसकी पावर क्या दी हुई है, ज़ीरो, तो हम सिंपल उसको क्या लिख देंगे, वन के इक्वल, ठीक है। उसके बाद हम माइनस सेवन की पावर ज़ीरो आ रही है तो उसको भी क्या लिख देंगे, one, minus one plus one कुछ भी नहीं, कोई भी नंबर जब उसकी पावर ज़ीरो आ रही है तो सिंपल हमने इसको वन लिख देना है। उसके बाद हमारे पास थ्री की पावर वाई, थ्री की पावर वाई इसको किस तरह सॉल्व करेंगे, थ्री और वाई की पावर, अब ब्रैकेट मतलब ये जो पावर है सिर्फ वाई के ऊपर है, थ्री के ऊपर नहीं है, तो थ्री साथ ऐसे ही आएगा, वाई की पावर ज़ीरो मतलब वाई, वाई की पावर ज़ीरो वन के इक्वल, थ्री को वन से मल्टीप्लाई करें तो थ्री। उसके बाद डी वाले पार्ट में ये ब्रैकेट लगी हुई है, मतलब ये जो बाहर पावर है ये दोनों के साथ है, तो दोनों की पावर है तो मतलब ये वन के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू है जिसका फर्स्ट वाला पार्ट है थ्री की power zero multiply by three की पावर थ्री डिवाइडेड बाय थ्री की पावर टू। थ्री की पावर ज़ीरो तो क्या आ जाएगा, वन के इक्वल, थ्री की पावर थ्री जो है वो वैसे ही आ जाएगा, थ्री की पावर टू वैसे ही आ जाएगा। अब ये दोनों जब मल्टीप्लाई होंगे, वन के साथ कुछ मल्टीप्लाई हो वही नंबर एज इट इज़ आ जाता है, तो थ्री की पावर थ्री आ गया। उसके बाद ये नंबर थ्री की पावर टू डिवाइडेड बाय वैसे ही आ जाएगा। अब ला नंबर टू आपने पढ़ा था जिसमें ये था कि दो नंबर्स अगर सेम है और उनके दरमियान डिवाइड का साइन है तो दोनों की पावर्स क्या हो जाएगी, माइनस हो जाएगी। तो थ्री की पावर थ्री माइनस टू मतलब वन आ जाएगा, और वन पावर ना लिखें तो वो अंडरस्टूड होता है। इसका बी वाला पार्ट है थ्री की पावर ज़ीरो प्लस थ्री की पावर टू, थ्री की पावर ज़ीरो किसके इक्वल आ जाएगा, वन के, थ्री की पावर टू मतलब थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई करना है तो नाइन, थ्री थ्री ज़ार नाइन, नाइन प्लस वन आ जाएगा टेन। तो इससे इस Practice Note से रिलेटेड हमारे एक्सरसाइज फोर बी के क्वेश्चन नंबर वन है और क्वेश्चन नंबर टू है, ठीक है। अब हम इसकी करते हैं Practice Note Practice Note eight, seven sorry. अच्छा, Practice Note सेवन जो है उससे पहले हमारे पास एक डेफिनेशन है नेगेटिव इंडेक्स, मतलब कोई नंबर की अगर पावर जो है माइनस में आ रही हो, जब भी कोई नंबर की पावर माइनस में आ रही हो तो वो नंबर का हम रेसिप्रोकल ले लेंगे। जैसे ए की पावर माइनस एन था, अब नीचे क्या आ रहा है, कुछ भी लिखा हुआ मतलब नीचे वन है तो वन ओवर ए की पावर एन, तो पावर जो है वो प्लस हो जाएगी, ठीक है। नेगेटिव इंडेक्स का मतलब है पावर अगर नेगेटिव हो तो क्या करेंगे, ठीक है।
अच्छा, इससे रिलेटेड हमारी प्रैक्टिस नोट सेवन है। तो प्रैक्टिस नोट सेवन का फर्स्ट वाला पार्ट है सिक्स की पावर माइनस टू। सिक्स की पावर माइनस टू मतलब रेसिप्रोकल ले लेंगे इसका, वन ओवर सिक्स की पावर टू, और सिक्स की पावर टू का मतलब है सिक्स को सिक्स से मल्टीप्लाई करना है, थर्टी सिक्स आ जाएगा, ठीक है। माइनस एट की पावर वन, माइनस एट की पावर माइनस वन है, तो हम क्या करेंगे, इसका रेसिप्रोकल ले लेंगे, minus one over minus eight और पावर आ जाएगी वन, और अब वन जो पावर है उसको ना भी लिखे तो वो अंडरस्टूड होता है, तो वन ओवर माइनस एट आ जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर, इसका पार्ट नंबर सी है, जिसके, जिसमें फोर ओवर फाइव की पावर माइनस थ्री दी हुई है, तो इसका भी क्या कर लेंगे, रेसिप्रोकल ले लेंगे, फाइव ऊपर चला जाएगा, फोर नीचे आ जाएगा, तो पावर प्लस हो जाएगी। अब दो नंबर जब ब्रैकेट में हो और डिवाइड हो रहे हैं और पावर जो दोनों की बाहर आ रही हो ब्रैकेट के, तो हम दोनों की पावर अलग अलग कर लेते हैं, ठीक है। तो फाइव की पावर थ्री अलग से आ गया, फोर की पावर थ्री अलग से आ जाएगा, फाइव की power three one twenty five, four की पावर थ्री सिक्सटी फोर, ठीक है। इसका डी वाला पार्ट है जिसमें मैंने वन ओवर नाइन की पावर माइनस वन दी हुई है, तो हम क्या करेंगे, इसका नंबर का रेसिप्रोकल ले लेंगे नाइन ओवर वन और इसकी पावर प्लस हो जाएगी। नाइन ओवर वन, वन ना भी नीचे लिखे तो ए, वो अंडरस्टूड होता है, नाइन की पावर वन नाइन ही होता है, ठीक है। तो इस जो प्रैक्टिस नौ है, इस सेवन है, इससे रिलेटेड हमारा एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर थ्री है। Question number three, one, one और टू जो प्रैक्टिस नंबर, प्रैक्टिस नौ सिक्स के हैं और थ्री जो है इस एक्स प्रैक्टिस नौ से रिलेटेड है, तो वो आपने इन तीनों सवालों की अच्छे से प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। Thank you so much.